हेलो वेलकम साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Digital Sahayata यूट्यूब चैनल के एक और नई वीडियो में। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल के माध्यम से PM आवास योजना ग्रामीण 2023 की जो Priority List है लाभार्थियों की, उसे पीडीएफ फाइल के रूप में डाउनलोड कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि Priority List के अंतर्गत आपका नाम कितने नंबर पर है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, Priority List के आधार पर ही PM आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थियों को इस योजना का लाभ दिया जाता है। अगर किन्हीं लाभार्थियों का नाम Priority List के अंतर्गत एक नंबर पर है और जो दूसरे लाभार्थी है उनका नाम सौवें नंबर पर है, तो दोस्तों जिनका नाम Priority List के अंतर्गत एक नंबर पर होगा उन्हें सबसे पहले PM आवास योजना ग्रामीण के तहत लाभ दिया जाएगा। उनके खाते में जो PM आवास योजना ग्रामीण की जो तीन किस्त की राशि है उसे ट्रांसफ़र की जाएगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पूरी डिटेल जानेंगे कि किस तरीके से आप PM आवास योजना ग्रामीण के ऑफिशियल वेबसाइट से Priority List को डाउनलोड कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं क्या आपका नाम कितने नंबर पर है और कब तक आपको PM आवास योजना ग्रामीण का लाभ मिलने वाला है। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियोज़ हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो दोस्तों, जो Priority List है उसे निकालने के लिए सबसे पहले तो हमें PM आवास योजना ग्रामीण की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। वेबसाइट पर जाने के लिए हमें दोस्तों गूगल या फिर क्रोम पर आके pmayg ये जो टेक्स्ट है दोस्तों इसे सर्च करना होगा। इसे सर्च करते ही हमारे सामने जो वेबसाइट्स की लिंक होती है वो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाती है, जिसमें हमें pmayg dot nic dot in की जो हाइपर लिंक है वो हमें सबसे ऊपर देखने को मिल जाती है। तो साथियों, हमें सिंपली इस पर क्लिक कर देना होता है। यहाँ पर जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो हमारे सामने PM आवास योजना ग्रामीण की ऑफिशियल वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाती है। तो दोस्तों, हमें Priority List को निकालने के लिए सिंपली आवास सॉफ्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों, उसके बाद जो रिपोर्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा दूसरे नंबर पर, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने जो रिपोर्ट सेक्शन है वो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाती है। तो साथियों, यहाँ पर हमें स्क्रॉल डाउन करते हुए सिंपली नीचे आ जाना होगा। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर ए सी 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 रिपोर्ट्स में हमें बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जिसमें जो चौथा नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा category wise A C C C data verification summary, simply इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो दोस्तों जो ऑप्शंस है वो हमारे सामने खुलकर आ जाएंगी। हमें सबसे ऊपर साथियों अपना जो स्टेट होता है उसे सेलेक्ट करना होता है। तो आपका जो भी स्टेट होगा यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। हम अपना स्टेट को यहाँ पर डेमो के तौर पर सेलेक्ट कर रहे हैं।
दूसरे नंबर पर अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा उसे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ से हम अपना डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं। आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और तीसरे नंबर पर आपको अपना जो भी प्रखंड होगा उसे सेलेक्ट कर लेना होगा। और दोस्तों प्रखंड को सिलेक्ट करने के बाद जो अंतिम स्टेप आता है उसमें आपको अपना जो भी ग्राम पंचायत होगा उसे सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए साथियों यहाँ पर हम अपना ग्राम पंचायत को सिलेक्ट कर लेते हैं। और दोस्तों जो इसके बाद जो कैप्चा फिलिंग का ऑप्शन है वो हमारे सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पर जो भी माइनस प्लस करने के लिए कहा जाएगा सिंपली आपको करके आंसर कर देना होगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग सिंपली माइनस करके आंसर करते हैं और आंसर करने के बाद दोस्तों सिंपली हम लोग सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट बटन पर हम लोग क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो Priority List है वो कुछ इस प्रकार से निकल कर आ जाती है, जिसमें सभी लाभार्थियों का सबसे पहले तो आपको डिस्ट्रिक्ट नेम देखने को मिलेगा, उसके बाद ब्लॉक नेम, पंचायत नेम, उसके बाद जो भी लाभार्थी है उनका पंज, पंजीकरण संख्या यानी कि दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन नंबर, लाभार्थी का नाम, फादर नेम, मदर नेम और कैटेगरी, और उसके बाद दोस्तों जो Priority List के अंतर्गत जो प्रायोरिटी नंबर होती है वो यहाँ पर शो किया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं प्रायोरिटी के आधार पर लाभार्थियों का नाम यहाँ पर शो किया जा रहा है। जिनका नाम एक नंबर पर होगा दोस्तों उन्हें सबसे पहले इस योजना का लाभ मिलेगा। कुछ इस प्रकार से जैसे हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सभी लाभार्थियों का जो प्रायोरिटी नंबर है दोस्तों वो कुछ इस प्रकार से हमें देखने को मिल रहे होंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपने ग्राम पंचायत की जो सूची है यानी कि Priority List की जो सूची है उसे अपने मोबाइल के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं आपका नाम Priority List के अंतर्गत कितने नंबर पर है। तो साथियों अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार के और भी अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।